नवसकार, राशी चक्र में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ प्रवेण मिस्ट, आए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा, सबसे पहले बाद आज के पंचान की 11 अक्टूबर 2030 दिन बुद्वार, आश्विन मास चल रहा है, क्रश्न पक्ष है, द्वादसी तिती रहेगी, साम को 5 बच कर 37 मिनट तक फिर 13 तिती शुरू हो जाएगी मगा नचत्र रहेगा, सुबह 8 बच कर 45 मिनट तक फिर पूरो फागुनी नचत्र शुरू हो जाएगा चंद्रमा सिंग राश में गोचर कर रहे हैं, भगवान शूर कन्या राश में बिराजमान है विजय मुहुर्थ का समय होगा, दो पहर 2 बच कर 26 मिनट से, दो पहर 2 बच कर 50 मिनट तक राहुकाल का समय होगा, दो पहर 12 बच कर 8 मिनट से, दो पहर 1 बच कर 35 मिनट तक दिशा शूल है उत्तर दिशा चलिए शुरू करते हैं आपकर राशी फल सबसे पहले बाद मेश राशी की मेश राशी वालों की नित्र तो छमता और बढ़ेगी रिस्तेदारों से संबंदों में सुधार होगा अधूरे काम पूरे होँगे अपनी इंकम को बढ़ाने का प्रयास तेज करना होगा शुबरंग सीग्रीन उपाय भगवान गणेश की आरती करें ब्रश राशी कारे छेतर में मेंनद बढ़ाने का समय है नए लोगों से मुलाकात होगी अचानक धनलाब के रास्ते बनेंगे जल्दवाजी में फैसला करने से बचें शुबरंग गुलाबी उपाय देशी गव माता को रोटी खिलाएं मिथ उन्राशी रुके हुए कारे पूरे होगी धैर से फैसला करने का समय है कहीं दूर से शुब समाचार मिलेगा अपने खर्चों को कंट्रोल में रखना होगा शुबरंग हरा पाय भगवान गणेश को हरे फल का भोग लगाएं करक राशी अपनी भावनाओं को कंट्रोल में रखना होगा धनलाब के रास्ते बनेंगे परिवार के लोगों से संबंध मधुर होंगे नौकरी में तरक्की के लिए किये गए प्रयास सफल होंगे शुबरंग क्रीम उपाय भगवान क्रश्न की आरती करें सिंग राशी किसी बात को लेकर मन में चिन्ता रहेगी कुछ नया करने की योजना बनेगी कर छेत्र में सफलता मिलेगी सरकार से संबंधित काम बनेगी शुबरंग के सरिया उपाय किसी गरीब को भोजन दान करें कन्याराशी हर काम सावधानी से करने का दिन है लोगों से उलजने से बचें अपने काम पर ध्यान देना होगा अपने खर्चों को कंट्रोल करना होगा शुबरंग हरा उपाय भगवान गणेश की आरती करें तुलाराशी आरती के स्थिती में सुधार होगा सिक्षा के छेतर में सफलता मिलेगी अपने स्वास्त का ख्याल रखना होगा करियर में उन्नती के मौके सामने आएंगे शुबरंग पीला उपाय किसी गरीब को आटा दान करें ब्रिश्चिक राशी सीनियर अधिकारियों से सहयोग मिलेगा धन की प्राप्ती होगी सुख सुग धाओं में बढ़ोत्री होगी करियर में तरक्की मिलेगी शुबरंग लाल उपाय भगवान क्रश्न की आरती करें धनुराशी योजनाएं आपकी सफल होंगी रिस्तेदारों से मतभेद हो सकता है खान पान का ख्याल रखना होगा लंबी दूरी की यात्रा ना करें शुबरंग लाल उपाय किसी गरीब को पीले फल दान करें मकर राशी विदेश से संबंधित काम बनेगे मैनेजमेंट छमता और बढ़ेगी काम को लेकर व्यस्तता रहेगी नौकरी में उन्नती के लिए प्रयास बढ़ाना होगा शुबरंग सफेद उपाय भगवान विश्नु की आरती करें कुम्भ राशी आपकी कारेचमता बढ़ेगी धनलाब का योग है प्रापर्टी में निवेश से फाइदा होगा काम में आरही रुकावटें दूर होगी शुबरंग क्रीम उपाय भगवान कृष्न को माखन मिश्री का भोग लगाए मीन राशी आज उधार लेंदेन से बचना होगा किसी के बारे में नेगेटिव ना सोचें कहीं दूर से धना अगमन के रास्ते बनेंगे दिन भर किसी काम में आप व्यस्त रहेंगे शुबरंग पीला उपाय भगवान विश्नु की आरती करें राशी चक्र में आज बस इतना ही कल फिर होगी आप से मुलाकात आपका दिन शुब हो नवस्कात